बाईस जनवरी का दिन करोड़ों देशवासियों और राम भक्तों के लिए सबसे बड़े उत्सव का दिन है। पीएम मोदी और सीएम योगी समेत छह हज़ार से ज्यादा विशिष्ट अतिथि इस खास समारोह के गवाह बनेंगे। जिन्हें निमंत्रण मिला है वो तो अयोध्या जाएंगे, लेकिन जो नहीं जा सकेंगे वो अपने अपने घरों, मोहल्लों और जिलों में प्राण प्रतिष्ठा का उत्सव मनाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अयोध्या में बहुप्रतीक्षित श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह से आम जनमानस के इसी भावनात्मक जुड़ाव को देखते हुए बाईस जनवरी को प्रदेश में शिक्षण संस्थानों में अवकाश घोषित करने के निर्देश दिए हैं। इस विशिष्ट अवसर को राष्ट्रीय उत्सव करार देते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि बाईस जनवरी को प्रदेश में शराब की दुकानें बंद रखी जाएं। मंगलवार को अयोध्या दौरे पर आए मुख्यमंत्री ने श्री रामलला और हनुमानगढ़ी के दर्शन पूजन के बाद श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। मकर संक्रांति के बाद शुरू हो रहे प्राण प्रतिष्ठा के वैदिक अनुष्ठानों की जानकारी लेते हुए मुख्यमंत्री ने समारोह की सुरक्षा और व्यवस्थाओं में तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को सभी आवश्यक सहयोग के लिए अधिकारियों को निर्देशित किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा का ये ऐतिहासिक कार्यक्रम करोड़ों सनातन आस्थावानों के लिए हर्ष, उल्लास, गौरव और आत्मसंतोष का अवसर है। पूरा देश राममय है। बाईस जनवरी को सायंकाल में हर देव मंदिर में दीपोत्सव मनाया जाएगा। हर सनातन आस्थावान अपने घरों और प्रतिष्ठानों में राम ज्योति प्रज्वलित कर रामलला का स्वागत करें और सभी सरकारी भवनों की साज सज्जा कराई जाए और सायंकाल में दिव्य आतिशबाजी के भी प्रबंध हों।